चलो चलते हैं बजार तणीश्क बजार चलना ना जट तरो किसके क्या करेगा इससे कैसे पैसे कमाते हैं आट पर मेरे पास एक कुछ खास भी कोई नहीं इन पेसों से क्या करोगे तनिश? मैं इन पेसों से भी अपने खड़ी दूँगा इन पेसों से कपडे तनिश यह सर पे क्या लगेवा सिन्दूर? अभी तक लगेवा है नही अब गोरी टीकी है अचा यह देखो यह माताजी का कोईन भीन है दिखा न? यह देखो माता जी मा गौरी बनी वी है इनके हाँ मैं ऐसे और भी कोई निकट्टा करता हूं देखो दोस्तों में पर पूरा बुक्स से पड़ा है दोस्तों यहाँ पर कल गणेजी का जुलूस निकेलेगा इसी कारण से आज लाइट भी गई वी है देखो और पसीन इतना आ रहा है तनीश को भी बहुत जद आ रहा है तो इस अच्छा है कि हम दोनों बहार जा रहे हैं हेलो दोस्तों लाइट जाने के कारण हमारे सारे काम पेंडिंग हो गए तो कोई दिक्कत नहीं हम जा रहे हैं बाहर बाजार चलिए आप भी चल दो चलो आप भी चलो बाजार बाई चलिए चलते हैं बाजार चलो बाजार इससे राजयो तनिश्टों दोस्तों जिस बाजार से हम जाएंगे वो रस्ता पैदा के दो है क्योंकि हमारा पस गाड़ी नहीं है तो से हम पैदा के लिए चले हैं क्यों तनिश्टों है यह वो रस्ता है जहां से हम बजार के लिए निकलेंगे यहां से बजार बहुत चल्दी पास मिल जाएगा यह वो रस्ता है जहां से हम बज़ार के लिए निकले ही है यह देखो चलते गए हैं वोकम की गाड़ी बंद हो जाती है तो आज गणेश से तुटी यह बच्चा फूजा कर रहा है मेड़ी भी दिखाओ सभी अपने घर के बार गणेश जी की फूजा कर रहे हैं देखो चलते चलते सांस अपिल रहे हैं बहुत जाता है और अज गर्मी भी बहुत जाता है ना तो यह तो गर्मी और हो दिखाओ सब्सक्राइब जाना है उस बजा वहां पर बस पहुंचने वाले यह थोड़ा सा रस्ता है इसको पार करने के बाद वहां पहुंचे जाएंगे दोस्तों सब जगे में ने एक बात देखी है कि आज गणेश चोते हैं और सब जन अपने घर के बाहर जो गणेश यह सब पू को बोलता है दोस्तों नारगड रोड जो कि जैपूर का अच्छा का सा बजार माना जाता है जो कि हमारे घर के पीछे के साइट है राफिक बहुत ज़्यादा है रेकिन यह यहां पर कूलर मिल गया जहां पर वहां हवां कर रहा है आज तो बहुत है गर्भी होगी ने जोस् कि ले लेते हैं तनीश के लिए समान ले लिए हैं थोड़े समान और चाहिए जो के आगे मिलेंगे चलिए थोड़ा सो और आगे कुछ प्लास्टिक का आइटम ले लेते हैं फिर चलते हैं अपने घर पे वाप पास पर दुकान दिखी नहीं दी मेरे को थोड़े आगे हो गया ना पूरा यह होलसेल मार्केट है जो कि नारगड बजार कहलाता है यह अच्छे प्लास्टिक के दुकान है वह तो बहुत आगे हैं थोड़ा और चलना पड़ेगा फिर वहां तक पहुंच जाएंगे दोस्तों आ गए हैं हम घर पे तनिशा भी नहाने गया है और लाइट आ गई है व्लोग अब ऐसे ही जारी रहेगा कंटिनुड थैंक्यू